कुछ जानवर घर में पालने से घर में सुख, वैभव, धन और समृद्धि आती है और कुछ जानवर घर में नहीं पालने चाहिए। ऐसे जानवर मानसिक बीमारी का कारण बनते हैं और जीवन में बहुत ही बुरा असर डालते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। आप सभी जानते हैं कि गांव में रहने वाले लोग अपनी ज़रूरत के अनुसार घर में गाय, भैंस, बकरी और मुर्गी पालते हैं, इससे उनकी खाने पीने की समस्याएं पूरी होती रहें। इसी प्रकार शहर में रहने वाले लोग अपने शौक के चलते घर में कुत्ता, बिल्ली, खरगोश और मछलियाँ, घोड़े आदि पालते हैं। विदेश में निडर लोग शेर, चीता और मगरमच्छ जैसे खतरनाक जानवर पालते हैं। वास्तु के अनुसार और ज्योतिष के अनुसार इनमें से कुछ जानवरों को पालना शुभ माना जाता है। आगे मैं बताऊंगी कौन सा जानवर पालना क्यों शुभ होता है और अगर जानवरों को पालने से पहले शुभ ग्रह को देखा जाए तो ये मनुष्य की किस्मत चमका सकते हैं। किसी इंसान के ग्रह सही नहीं हो तो ज्योतिष बताते हैं कि कौन सा जानवर घर में पालना शुभ रहेगा। एस्ट्रोलॉजी की राय में इन जानवरों को घर में रखने से घर वैभव से युक्त रहता है और जानवरों को पालने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। आप इस बात से हैरान होंगे कि हिंदू धर्म में कुत्तों को पालना शुभ माना जाता है, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुत्तों को पालने से, उनको नियमित भोजन कराने से भाग्य में उन्नति का संचार होता है। कुत्तों को नियमित भोजन कराने से सभी संकट दूर होते हैं। ज्योतिष के अनुसार काला कुत्ता पालना शुभ होता है और कुत्ता वफादार जानवर भी है। मेंढक को घर में रखना बेहद शुभ माना जाता है। ये पैसों से रिलेटेड सभी समस्याओं को दूर करता है। दूसरे घर में घर से बीमारियां भी दूर करता है। अगर असली ना पालें तो मेटल का भी मेंढक घर में रख सकते हैं। तोता पालना भी बेहद शुभ माना जाता है ज्योतिष शास्त्र के अनुसार, क्योंकि तोता घर में आने वाली परेशानियों को पहले ही भांप लेता है। घोड़ा पालना ऐश्वर्य का प्रतीक है, पर घोड़ा सभी नहीं पाल सकते हैं, इसलिए घोड़े का स्टैचू घर में रख सकते हैं। पालना भी शुभ माना जाता है, पर असली कछुए को हम घर में नहीं रख सकते, इसलिए नकली कछुआ घर में रखना बेहद शुभ माना जाता है। मछली को भी बहुत सारे लोग घर में पालते हैं। मछली पालना घर में चीन फेंगशुई के अनुसार शुभ माना जाता है, इसलिए लोग घर में मछली पालते हैं। मछली घर में सकारात्मक ऊर्जा लाती है, घर में शांति बनी रहती है। अगर घर में संकट आने वाला हो तो तो मछली अपने ऊपर खुद ले लेती है।
बहुत से लोग घर में सफ़ेद चूहा भी पालते हैं। सफ़ेद चूहे से लक्ष्मी का आगमन होता है। अगर लोग घर में सफ़ेद चूहा पालें तो ये जानवर भी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुभ माना जाता है और घर में पालने से सुख समृद्धि आती है। घर में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होती है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें ताकि और लोगों को भी इसकी जानकारी प्राप्त हो सके। धन्यवाद।